कौन बनेगा करोड़पति तो आप सभी देखते होंगे और इसे होस्ट करने वाले अमिताभ बच्चन को कौन नहीं जानता। ये कहा जा सकता है कि अमिताभ हैं तो कौन बनेगा करोड़पति है। हम आपको बताने जा रहे हैं कौन बनेगा करोड़पति के सेट पर हुई एक ऐसी घटना के बारे में जिसकी वजह से अमिताभ बच्चन रो पड़े। जी हाँ, हमेशा की तरह हॉट सीट पर कंटेस्टेंट बैठे हुए थे और सामने अमिताभ बैठे थे। सवाल जवाब का दौर चल रहा था। इसी बीच कुछ ऐसा हुआ जिसे सुनने के बाद अमिताभ रो पड़े। सामने बैठी हुई कंटेस्टेंट arpita yadav जयपुर से आई हुई है। arpita yadav डिसेबल बच्चे जो कि ऑटिज्म से पीड़ित हैं उनके लिए काम करती है। अर्पिता का एक बेटा भी है जो कि खुद इस बीमारी से पीड़ित है और वो 30 साल से ज़्यादा नहीं जी सकता, लेकिन अर्पिता फिर भी अपने बेटे के साथ खुश रहने की कोशिश में है। अर्पिता अपने 9वें सवाल तक पहुंच चुकी थी। सवाल फिल्मों से रिलेटेड था जिसमें आर राजकुमार फिल्म का एक वीडियो प्ले किया गया जिसमें सोनाक्षी सिन्हा शाहिद कपूर की हाइट पर लेकर कमेंट करती हैं और जवाब में शाहिद कपूर कहते हैं कि तू तो अमिताभ बच्चन से ही प्यार करना। अर्पिता को इस फिल्म के डायरेक्टर का नाम बताना था। अर्पिता कह रही थी कि उनका फिल्मों को लेकर नॉलेज बहुत कम है, उन्हें इस सवाल का जवाब नहीं पता था, इसलिए उन्होंने फ्लिप लाइफलाइन का उपयोग करते हुए सवाल को बदल दिया। आगे बात करते हुए उन्होंने बताया कि वे फिल्में देखने इसलिए नहीं जाती क्योंकि वहाँ लोग उनके बच्चे को देखकर या तो तरस जताते हैं या उससे परेशान हो जाते हैं। उन्हें ये सब अच्छा नहीं लगता। लोगों के परेशान होने की वजह से कई बार उन्हें थिएटर से निकाला भी गया है। ये सुनकर अमिताभ ने दुख जताया और कहा कि ऐसा कुछ होना चाहिए कि फिल्म डिस्ट्रीब्यूट करने वाले ऐसे बच्चों के लिए स्पेशल शो अरेंज करें। इस बात को सुनकर अर्पिता ने थोड़ी नाराजगी जताई और कहा कि ये तो ऐसे बच्चों को अलग करना हुआ, अलग क्यों करें, कुछ ऐसी सुविधा हो कि साथ में देख सके, इन्हें अलग क्यों किया जाए। अर्पिता चाहती थी कि अमिताभ स्पेशल बच्चों के कैंपेन का हिस्सा बने। अमिताभ ने इस चीज़ के लिए हाँ भी कहा। आगे बात में अमिताभ ने कहा कि दिव्यांग कोई अलग शब्द नहीं है, ये देवताओं से जुड़ा हुआ है। उनकी इस बात को अर्पिता ने बीच में ही काटा और कहा कि सर इंसान ही रहने दीजिए। ये तो वो वाली बात हुई कि एक औरत को या तो पैरों की जूती बना देते हैं या फिर देवी बना देते हैं, इंसान उसे फिर भी नहीं मानते। दोनों जगहों पर हम इन्हें अलग थलग कर देते हैं और यही बात यहाँ भी हो रही है। अर्पिता पहली ऐसी महिला थी जिन्होंने अमिताभ बच्चन को बीच में टोकने की हिम्मत दिखाई, वरना उनके सामने बोलने की कौन सोच सकता है। तो आखिर दिव्यांग कैसा शब्द है? जब किसी व्यक्ति के पास कोई अंग नहीं है और आप उसे दिव्यांग कह रहे हैं तो ये कैसे हो सकता है और इसमें कौन सी दिव्यता है, ये सोचने वाली बात है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.